जब किसी Space Shuttle को Antrix के लिए लौंच किया जाता है तो उसके लौंच के बाद Antrix में कदम रखने में मात्र 10 मिज़ का समय लग सकता है लेकिन कोई नहीं जानता कि उसकी 10 मिनट की उड़ान के लिए हो सकता है पिछले दस बरस से भी ज्यादा वक्त से इसके तैयारी किजा रही हो इसके लिए दुनिया के बेस्ट इंजिनियर्स, एस्ट्रोनोट्स, साइंटिस्ट और इनके अलावा भी बहुत सारे लोग दिन रात मेहनत करता है बलही शटल को ग्रेविटी क्रोस करने में दस निटका समय लगे, दुनिया की करोडों नजरें उसकी उडान पर होती है और इसको बनाने वाले लोगों को पता होता है कि अगर इस बार चूक गए तो भारी नुकसान हो सकता है कई जाने जा सकती है, और तो और फिर जीरो से वही मेहनत स्टार्ट करने पर सकती है वो इस अंजाम को अच्छी तरह जानते हैं, उनके पास कोई औप्शन नहीं होता जब किसी रनर को 100 मिटर रनिंग का गेम जीतना होता है, तो वो उसको जीतने के लिए उसके पहले की प्रैक्टिस सिर्फ 100 मिटर दोड़ के नहीं करता है वो चार किलोमेटर दोड़ता है, वो बहुत सारी अलग-अलग एक्सरसाइज करता है, अपनी डाइट पर, हेल्थ पर ध्यान देता है, अलग-अलग मौसम में दोड़ता है, ठकने के बाद भी दोड़ता है, तूटने के बाद भी दोड़ता है, क्योंकि उसको पता है, इस के बाद भी पड़ता है तूटने के बाद भी पड़ता है रोता हुआ भी पड़ता है ठोकर खाता हुआ भी पड़ता है पढ़ने का मतलब सिर्फ रट्टा मानना नहीं है पढ़ने का मतलब है ज्यान हसिल करना नया सीखना नए फोर्मुले ढूंड़ना मन में जिग्यासा र जबकि तुम्हारे पास रास्ते हैं तुम्हारे पास ओप्शन हैं अपने टाइम को वेस्ट करने का मोबाइल पे खुद को व्यस्ट रखने का खुद के सपने खुद ही नश्ट करने का बिना जरूरत बिना जरूरत रेस्ट करने का उस रेस्ट को गहरी नीद में कनवर्ट कर व्रदतियुजरी का आहसास नहीं है सटल वाले विग्यानिकों और इंजिनियरों को पता होता है कि उनपर जिम्मेधारी है पता है सिर्फ एक चांस है करोडों की उम्मीदे हैं कंट्री की बात है जिम्मेधारिया तुं पर भी है लेकिन फर्क यही है कि तुम्हें जिम्मेदारी का एहसास नहीं है तुम पर जिम्मेदारी है अपनी जिंदगी बहतर डंग से जीने की अपने आपको डवलप करने की अपने आपको सक्षम बनाने की लेकिन फिर भी तुम्हें इसका एहसास नहीं हो क्योंकि तुम खुद से मेहनत करने के लिए डिमांड नहीं करते तुम्हें बदलाव सिर्फ अपने सपनों में ही अच्छा लगता है हकीकत में नहीं वेक्यानिकों के पास एक चांस होता है पर तुमारे पास चांस की कोई कमी नहीं है तुम उमर भर कंपिटिशन की तैयारी कर सकते हो क्योंकि तुमारी सफलता की सची उमीद करने वाली सिर्फ आठ दस आंके ही जहां इस फेस चटल की सफलता को देखने के लिए करोडों आखे होती है वही पर तुमारी सफलता की सची उमीद करने वाली सिर्फ आठ दसांके होती है जिनमें चार आँखे तुमारे लाचार माबाब की है जिनकी आँखे तुमें हमेसा पढ़ता हुआ ही देखती है जिनको कभी तुमारा बिहाइंड दे सीन्स दिखता ही नहीं है और बाकी दो-चार कोई खास इंसान और होंगे जो तुमें सफल देखना चाहते है पर इस जिम्मेदारी को तुम स्किप कर देते हो उनमें से कोई कुछ बोले तो उनको जूटे प्रॉमिस कर देते हो ज्यादा कोई बोले तो निगेटिव रियेक्शन दे देते हो उपर वाले से बोलोगों कि मुझे दिन के सो गंटे चाहिए मैं दिन में सो गंटे मेहनत करना चाहता हूँ और तब तुमारे लिए बीस गंटे मेहनत करना बाएं हाथ का खेल होगा तुमें अपने लिए चांस इसकी एक लिमिट तेह करनी होगी कि बस इसी चांस में करना है मुझे तब तुम्हें आसास होगा कि अगर तुम इस बार नहीं कर पाए तो तुम्हारा सटल क्रेश हो जाएगा तुम्हें फिर कई साल महनत करनी होगी तुम्हें जीरो से स्टार्ट करना होगा कई लोगों का दिल तूटेगा खुद को कोशते रहोगे कि वक्त था, किताबे थी, बस दिल और दिमाग जोड़ना बाखी था जोड लेता तो आज इस तीन घंटे के एक्जाम का नतीजा पूरी दुनिया देखती लेकिन इसके लिए तुम्हें रनर की तरह दस गुना ज्यादा मेहनत करनी होगी स्पेश शटल की तरह एकदम एक्जूरेट प्लानिंग करनी होगी तुम्हें वक्त को भूल जाना होगा वक्त की कदर करोगे तो वक्त तुमारा लेवल अप करतेगा मैं तुमारे लिए पांच मिनट का वीडियो लाने के लिए 20 घंटे सोचता हूँ वीडियो बनाता हूँ तो तुम भी कर सकते हो रोकेट वाला मोटिवेशन लाओ अपने अंदर रनर वाला जुनूल लाओ अपने अंदर टॉपर वाली जिम्मेदारी लाओ अपने अंदर इसके अलावा वीडियो को लाइक और शेयर करने की जिम्मेदारी भी पूरी करने है जैहिंद वन्दे मात्रम